tgt biology 2021 का क्वेश्चन पेपर हल कराएंगे। चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, बोलने की अवधि में निम्नलिखित में से कौन सा वाक तंतुओं के कंपन के लिए उत्तरदायी है? चार ऑप्शन दिए गए हैं। आपको बता दें उत्तर बताने से पहले कि जितने भी आंसर हम बताएंगे वे सभी आंसर मेरे हिसाब से सही हैं, यानी जितना मुझे आता है अपने हिसाब से हम आंसर बता रहे हैं। बाकी आयोग की जब आंसर की आएगी तो आप लोग उससे मिलान कर लेंगे। तो इसका आंसर सही होगा डी वाला, निःश्वासित वायु। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रोकैरियोट्स में निम्नलिखित में से कौन सा अनुपस्थित होता है? कौन सा अनुपस्थित होगा? तो उपरोक्त सभी अनुपस्थित होते हैं। जो प्रोकैरियोटिक कोशिकाएं होती हैं ये सभी उसमें नहीं पाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न प्रकार के जीवाश्म में बाह्य एवं आंतरिक दोनों संरचना परिरक्षित होते हैं। दोनों संरचना, तो आंसर इसमें सही होगा पहला, पेट्रिफिकेशंस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ओबेलिया कॉलोनी में निम्नलिखित में से कौन सा परिकला से आवृत नहीं होता है? कौन सा? तो आंसर सही होगा इसमें से सी, मेड्यूसा परिकला से आवृत नहीं होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एम्फिऑक्सिस में गैस्ट्रुलेशन प्रक्रिया के समय कौन से अंग विकास होती है? कौन से अंग विकास होगा? आंसर सही होगा इसमें से डी, उपरोक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चॉकलेट फिर खाली स्थान है के बीज से प्राप्त होता है। मतलब जो चॉकलेट है वो किसके बीजों से प्राप्त होती है? तो आंसर सही होगा इसमें से बी, थियोब्रामा कैकावा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, समजात संरचनाओं का अस्तित्व निम्नलिखित में से किस घटना का सुझाव देता है? किस घटना का? तो डाइवर्जेंट एवोल्यूशन का सुझाव देता है, अपसारी विकास का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एल्जिनिक अम्ल पाया जाता है। एल्जिनिक अम्ल किसमें पाया जाता है? तो आंसर सही होगा इसमें से सी, भूरा शैवाल के कोशिका भित्ति में पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खाली स्थान है फिर है, लगभग सभी पादप कोशिकाओं में नहीं मिलता है। क्या नहीं मिलता है? तो सेंट्रियोल या तारक काय लगभग सभी पादप कोशिकाओं में नहीं पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फैसियोला किसके द्वारा यकृत से चिपका रहता है? तो दो चूसक होते हैं उनके द्वारा यकृत से चिपका रहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फ्यूनेरिया में बीजाणु कोष्ठ किसके द्वारा बनते हैं? किसके द्वारा? तो आंसर सही होगा इसमें से बी, एंडोथीसियम के द्वारा बनते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गन्ने में CO2 संकारक है। CO2 संकारक, तो आंसर सही होगा इसमें से डी, फास्फोइनाल पायरुविक अम्ल, फास्फोइनाल पायरुविक अम्ल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूनियो में केबर्स ऑर्गन का क्या काम होता है? केबर्स ऑर्गन का काम उत्सर्जन करना होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लिटमस प्राप्त होता है। लिटमस तो हम सभी लोग जानते हैं, कई बार मैंने इस क्वेश्चन को बताया है और इसके बारे में डिटेल से समझाया भी था। लिटमस लाइकेन से प्राप्त होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय जोंक हिरुडिनेरिया विषयक निम्नलिखित में से कथनों में से कौन सा सत्य नहीं है? सत्य नहीं है बताना है। तो रक्त का पाचन 10 से 14 महीनों में होता है, मेरे हिसाब से ये सही नहीं है।
आप देख लीजिएगा, इसको थोड़ा सा कंफ्यूजन है इसमें पहला वाले में भी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूरोमेस्ट्रिक्स के किस कशेरुक में वाई आकार के सेवरान हड्डी मिलती है? किसमें मिलेगी? तो पुच्छीय कशेरुक में मिलती है, पुच्छीय। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्रकीय या केंद्रीय पित्त के साथ संशोधित प्रोटोस्टील जाना जाता है। तो आंसर सही होगा इसमें से पहला साइफोनोस्टील, साइफोनोस्टील। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्राणजनित प्रोटीन में नहीं होता है, नहीं होता है, क्या नहीं होगा प्राणजनित प्रोटीन में? तो डी अमीनो अम्ल नहीं होता है। आप यहाँ पर इसको भी थोड़ा सा चेक कर लीजिएगा, कंफ्यूजन है डी अमीनो अम्ल में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जनन ग्रंथ में युग्मक के बनने को कहते हैं। जनन ग्रंथ में युग्मक के बनने को क्या कहा जाता है? तो सभी लोग जानते हैं गैमेटोजेनेसिस कहा जाता है, युग्मक जनन कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दो निडिल के साथ बौनी टहनी पाई जाती है, दो निडिल के साथ में पाइनस सिल्वेस्ट्रिस में पाई जाती है, पाइनस सिल्वेस्ट्रिस में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एम्फिऑक्सिस विषयक निम्नांकित कथनों में कौन सा कथन सत्य नहीं है? तो आंसर सही होगा इसमें से डी, मुक्त प्लावी जीव, ये कथन सत्य नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने हार्मोन शब्द का गठन किया था? किसने किया था? तो सभी लोग जानते हैं ई एच स्टार्लिंग ने हार्मोन शब्द का गठन किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रेलवे स्लीपर बनाने में किसकी लकड़ी प्रयुक्त की जाती है? तो सोरिया रोबुस्टा की लकड़ी, रेलवे स्लीपर को बनाने में सोरिया रोबुस्टा की लकड़ी को प्रयोग करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड की अनुपस्थिति से पृथ्वी होगी। कार्बन डाइऑक्साइड अनुपस्थित है, अगर ना हो तो क्या होगा? तो कार्बन डाइऑक्साइड से गर्मी बढ़ती है, इसलिए ठंडी होगी, यानी चंद्रमा जितनी ठंडी हो जाएगी। बी वाला आंसर सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संचित भोजन के रूप में फ्लोरिडियन स्टार्च पाया जाता है, रोडोफाइसी में पाया जाता है, रोडोफाइसी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्रित फिर खाली स्थान है के संश्लेषण हेतु तो स्थल है, यानी केंद्रक जो केंद्रिका होती है केंद्रक के अंदर, उसमें किसका संश्लेषण होता है? तो आर आर एन ए का होता है, राइबोसोमल आर एन ए का होता है। डी वाला ऑप्शन सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टीनिया का जीवन चक्र होता है, तो डाइजेनेटिक होता है, टीनिया का जीवन चक्र डाइजेनेटिक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लाइकेन के कवकांश समानता फिर खाली स्थान से संबंधित हैं, तो लाइकेन्स के कवकांश एस्कोमाइसिटीज से संबंधित हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कार्बनिक अम्ल का श्वसन गुणांक या आरक्यू होता है। कार्बनिक अम्ल का श्वसन गुणांक एक से अधिक होता है, एक से अधिक, डी वाला। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिफेलोकॉर्डेटा में वंश की संख्या है, तो सिफेलोकॉर्डेटा में वंश की संख्या तीन होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मेढक के हृदय में कितने कोष्ठक होते हैं? हम सभी लोग जानते हैं मेढक के हृदय में तीन कोष्ठक होते हैं, तीन चैम्बर होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इक्विसिटम के किस भाग में कैराइनल कैनाल पाई जाती है? तो आंसर सही होगा इसमें से पहला प्रोटोजाइलम में, कई बार मैंने इसको पढ़ाया भी आप लोगों को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वयस्क मानव के पाचन पथ में निम्नलिखित में से कौन सा एंजाइम नहीं पाया जाता है? तो रेनिन नहीं पाया जाता, सी वाला ऑप्शन सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मेंडल का आनुवांशिकी का कार्य निम्नलिखित में से किस पर आधारित है? तो ये बहुत ही इजी क्वेश्चन था, पाइसम सटाइवम यानी मटर के पौधे पर आधारित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एम्बर जीवाश्म रूप है। एम्बर तो रेजिन स्राव का ठोस रूप का, रेजिन स्राव ठोस रूप का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कभी कभी एक एलील जीन दोष बहुत से द्वितीयक प्रभाव उत्पन्न करता है, यह कहलाता है, क्या कहलाएगा? बहुप्रभाविता कहलाता है, बहुप्रभाविता, बी वाला ऑप्शन से होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुक्कुट में उष्मायन अवधि कितने दिन की होती है? तो कुक्कुट में उष्मायन अवधि 21 दिन की होती है, बी वाला ऑप्शन से होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पेय पदार्थ देने वाला पौधा काफिया अरेबिका किस कुल का सदस्य है? तो काफिया अरेबिका रूबिएसी कुल का सदस्य है, रूबिएसी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा द्वितीयक वायु प्रदूषक है? द्वितीयक वायु प्रदूषक ओजोन होता है, ओ थ्री होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नाइट्रोजन स्थिरीकरण का गुण दी गई सभी शैवाल में किसमें पाया जाता है? तो साइनोफाइटा में पाया जाता है, साइनोफाइटा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खाली स्थान है, फिर डार्विन के द्वारा नहीं दिया गया था, तो उत्परिवर्तनवाद डार्विन के द्वारा नहीं दिया गया था, इसको हुगो डी व्रीज ने दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेरिस में रक्त किसके द्वारा पंप किया जाता है? तो नेरिस में रक्त पृष्ठीय रक्त वाहिनी के द्वारा पंप किया जाता है, क्योंकि हृदय तो उसमें होता ही नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसे वोल्फ मास कहते हैं? वोल्फ मास किसे कहा जाता है? तो लिथेरिया वुल्पाइना को वोल्फ मास कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रेड ड्रॉप प्रभाव किसके द्वारा अध्ययन किया गया था? रेड ड्रॉप प्रभाव इमर्सन के द्वारा अध्ययन किया गया था, इमर्सन। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित पदार्थों में से कौन सी फाइब्रोसनी है? कौन सी होगी? तो आंसर सही होगा इसमें से सी, प्लाज्मिन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हार्डमानिया का उत्सर्जी अंग कौन सा होता है? न्यूरल ग्रंथि। कई बार मैंने इसको पढ़ाया है, वही क्वेश्चन आ गया है। हार्डमानिया का उत्सर्जी अंग न्यूरल ग्रंथि होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस वैज्ञानिक के अनुसार राइजोस्फीयर ना तो जड़ है ना तना, बल्कि यह एक आर्गन सुजेनेरिस है? तो आंसर सही होगा इसमें से डी वाला, बावर एवं गोएबेल ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एंजाइम विषयक निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही है? अब यहाँ पर सही पूछा गया है तो आंसर सही होगा डी, सभी संकीर्ण ऊर्जा को घटाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में एक जैसी प्रकार के गुणों को भेजने को निम्नलिखित में से किसकी परिभाषा है? तो आनुवांशिक, एक पीढ़ी के गुण दूसरी पीढ़ी में जाते हैं तो उसे आनुवांशिक गुण कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पाइनस में परागकण किस अवस्था में स्फुटित होते हैं? तो चार कोष की अवस्था में स्फुटित होते हैं, चार कोष की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से सुमेलित कीजिए तथा नीचे दिए गए कोड का उपयोग करके सही उत्तर को चुनिए। तो देखिए इसमें से पहला वाला ऑप्शन सही था, ए वाला ऑप्शन सही था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा प्राणी भूगोलीय रेल्म नहीं है? प्राणी भूगोलीय रेल्म नहीं है, तो आंसर सही होगा इसमें से डी, पैलिआर्कटिक, पैलिआर्कटिक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पिपरमिंट प्राप्त किया जाता है। पिपरमिंट तो आप लोग जानते ही होंगे किससे प्राप्त होता है, मेंथा पाइपरिटा से प्राप्त होता है, मेंथा पाइपरिटा से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से ल्यूकोसोलेनिया किस वर्ग का है? ल्यूकोसोलेनिया किस वर्ग का है? तो हम सभी लोग जानते हैं ल्यूकोसोलेनिया कैलकेरिया वंश का होता है, कैलकेरिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि एक जीव का थैलस जैसे एक कवक जब एक या एक से अधिक जनन संरचनाओं में संपूर्ण बदल जाता है तो कहलाता है होलोकार्पिक कहलाता है, होलोकार्पिक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वाटसन एवं क्रिक का डीएनए मॉडल है। तो वाटसन एवं क्रिक का डीएनए मॉडल बी टाइप का होता है। कई बार मैंने जब एनसीईआरटी वाला सिलेबस पढ़ा रहे थे कक्षा बारह में तो बताया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिरुडिनेरिया ग्रेनुलस कुल कितने खंडों का बना होता है? तो तैंतीस खंडों का बना होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लाइकेन एक अच्छा सूचक है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, मैंने बताया था जब इसको पढ़ाया था और कई बार पढ़ाया है। लाइकेन वायु प्रदूषक का अच्छा सूचक होता है और कैसे करता है ये तो हमने बताया था पूरी जानकारी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खाली स्थान है, फिर एक पारस्परिक क्रिया है जिसमें एक जाति को लाभ होता है और दूसरी जाति को ना हानि होती है ना ही लाभ होता है, तो उसे सहभोजिता कहा जाता है, सहभोजिता। इस क्वेश्चन को मैंने मॉडल पेपर के अंतर्गत समझाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सामान्य श्वसनावधि में प्रश्वसित वायु अथवा निश्वसित वायु का आयतन कहलाता है, तो ज्वरीय आयतन कहलाता है, ज्वरीय। और इसको मैंने अच्छे से समझाया था मॉडल पेपर के अंतर्गत। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्कोलियोडॉन में कपाली तंत्रिका के कितने जोड़े होते हैं? तो स्कोलियोडॉन में कपाली तंत्रिका के जोड़े दस होते हैं, दस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक साइफानोस्टील जिसमें लीफ गैप दूर दूर हो कहलाता है, क्या कहलाएगा? लीफ गैप दूर दूर हो तो सोलेनो स्टील कहलाता है, सोलेनो स्टील। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्राण की संतुलन पुटी पाई जाती है, प्राण यानी झींगा की, तो आंसर सही होगा इसमें से पहला वाला, प्रसंगिका के अग्र कक्षांक में, अग्र कक्षांक में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रेनवियर की गांठ कहाँ पाई जाती है? रेनवियर की गांठ एक्सान में पाई जाती है, एक्सान, इसको मैंने पढ़ाया था प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कागजन का दूसरा नाम, कागजन का दूसरा नाम कार्क कैम्बियम होता है, कार्क कैम्बियम मॉडल पेपर में था ये जो हमने बताया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा निस्यंदन भोजी नहीं है? निस्यंदन भोजी, देखिए इसमें एस्ट्रियास मुझे लग रहा है लेकिन बहुत बड़ा कंफ्यूजन है, तो इसको जब आयोग द्वारा आंसर की जारी की जाएगी आप लोग देख लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब कई फ्लैजिला एक छोर में उपस्थित होते हैं तो ऐसे बैक्टीरिया जाने जाते हैं, उनको क्या कहते हैं? लोफोट्राइकस कहते हैं। और इसको मैंने प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में अच्छे से समझाया था कि लोफोट्राइकस क्या है, मोनोट्राइकस क्या है, एम्फीट्राइकस क्या है, पेरीट्राइकस क्या है, इन सबको प्रीवियस ईयर में भी समझाया था और मॉडल पेपर में भी समझाया था। तो आंसर सही होगा इसका कौन सा? सी, लोफोट्राइकस में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गुणसूत्रता में बहुगुणित गुणसूत्रों की संख्या होती है। अगर त्रिगुणसूत्रता है तो टू एन प्लस वन होगी। और इसको कितनी ही बार मैंने समझाया है, कई बार समझाया है प्रीवियस ईयर में भी और मॉडल पेपर में भी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पायला के रेडियोला के हर पंक्ति में द, कितने दांत होते हैं? कितने दांत होंगे? तो पहला वाला ऑप्शन सही होगा, पहला। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मांस एवं फर्न बहुकोशिकीय भ्रूण बनाते हैं। मांस एवं फर्न स्त्रीधानी में या आर्चिगोनियम में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जलोढ़ मृदा और फिर खाली स्थान है का एक प्रकार है। जलोढ़ मृदा का प्रकार अंतः क्षेत्रीय मृदा, सी वाला ऑप्शन सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सामान्य जीवन चक्र में अनुक्रम होता है, तो दूसरा वाला ऑप्शन सही होगा, दूसरा वाला सामान्य जीवन चक्र में अनुक्रम ये वाला होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किसने लेमेर्कियाना सिद्धांत पर आपत्ति जताई थी? किसने? तो ए वाइसमैन ने, ये वीजमैन भी आप कह सकते हैं, इन्होंने लेमेर्कियाना सिद्धांत पर आपत्ति जताई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्रेमिनी कुल में लॉडिक्यूल फिर खाली स्थान है का प्रतिनिधित्व करता है, तो परिदल पुंज करता है, पेरियंथ करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऑरिलिया के रोहपेलियम को और किस नाम से जानते हैं? तो लेपेट्स के नाम से जानते हैं, लेपेट्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बहुकोशिकीय मूलाभास फिर खाली स्थान है में मिलता है, क्या मिलता है? फ्यूनेरिया मिलता है, फ्यूनेरिया में। और 2010 वाला जो प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन मैंने पेपर करवाया था, 2010 में प्रीवियस ईयर के पेपर में इसी सेम इसी क्वेश्चन को करवाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक जीन के युग्म विकल्पी आपस में सम्मिश्रित नहीं होते हैं और एफ टू पीढ़ी में दोनों लक्षणों की फिर से अभिव्यक्ति हो जाती है, यह कथन है किसका? तो विसंयोजन का या फिर स्वतंत्र अभ्युवन का, किसका होगा? दोनों में से कोई एक सही है। आंसर कौन सा सही होगा ये आयोग की आने से पता चलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बैक्टीरियोफेज का आविष्कार किया, बैक्टीरियोफेज का आविष्कार किसने किया था? तो आंसर सही होगा बी, स्वतंत्र रूप से एफ डब्ल्यू टार्ट और फेलिक्स डी हेलरे ने किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, परानुकंपी तंत्र नहीं करता है, क्या नहीं करता है? तो आंसर सही होगा इसमें से डी वाला, क्रमाकुंचन को उद्दीपित, लेकिन बी भी सही हो सकता है, तो इसको भी आपको चेक करना पड़ेगा। देखिए जितने भी आंसर हम बता रहे हैं अपने हिसाब से बता रहे हैं और इसका कोई प्रमाण अभी नहीं है, मुझे जो आता है अपने हिसाब से मैं बता रहा हूँ। प्रमाण जब आयोग की आएगी तब आपको पता चलेगा कि कौन सा बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बहुत से पौधों में मेडुलरी बंडल पाए जाते हैं छोड़कर, तो आंसर सही होगा इसमें से डी, निक्टेंथस को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, साइकस के प्रसवजन्य होते हैं, क्या होते हैं? लट्टू के आकार का बहुपश्चमा भी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोलंबा का पेक्टन किसका बना होता है, किससे बना होता है? तो रक्तक से या कोरॉइड से बना होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दोहरा परिसंचरण तथा दोहरा श्वसन क्रमशः पाया जाता है।
दोहरा परिसंचरण और दोहरा श्वसन किसमें पाया जाता है? तो आंसर सही होगा इसमें से बी वाला। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लेमिएसी कुल का पुष्पक्रम होता है। लेमिएसी कुल का पुष्पक्रम वर्टिसिलेस्टर होता है, वर्टिसिलेस्टर। देखिए इसमें मुझे पहला वाला भी सही लगता है, यानी कि पहला और दूसरा दोनों में कंफ्यूजन है, तो कि पहला होगा कि दूसरा होगा या फिर ए और बी दोनों होगा, तो इस क्वेश्चन को आपको क्लियर करना पड़ेगा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, टैडपोल डिंभ के शरीर में सुस्पष्ट दिखता है। टैडपोल डिंभ के शरीर में सुस्पष्ट क्या दिखता है? तो आंसर सही होगा डी, उपरोक्त सभी सुस्पष्ट दिखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, घरेलू मक्खी के पश्च पंख लघु संतोलकों में रूपांतरित हो जाते हैं, उड़ना अवधि में ये क्या करते हैं? उसी दर से स्पंदन करते हैं जितने की अग्र पंख करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भ्रूण कोश फिर खाली स्थान है कि भित्ति से घिरा होता है, तो गुरु बीजाणुधानी की भित्ति से घिरा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिरियान होता है, तो बिरियान पहला वाला ऑप्शन सही होगा, न्यूक्लियोकैप्सिड होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित हार्मोन में से कौन सा कोशिका के सतही ग्राही से संलग्न नहीं होता है? तो आंसर इसमें सही हो सकता है टेस्टोस्टेरोन हार्मोन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा तुल्य रूपता का एक उदाहरण है? तुल्य रूपता का तो शकरकंद तथा आलू तुल्य रूपता का एक उदाहरण है। तो आप लोगों ने इसमें कौन सा आंसर लगाया, पहला या दूसरा या फिर दोनों, यानी सी वाला? नेक्स्ट क्वेश्चन है, शाखित कोनिडियोफोर पाए जाते हैं। शाखित कोनिडियोफोर पेनिसिलियम में पाए जाते हैं, पेनिसिलियम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पैरामीशियम में पैरामीशिन किस कण के द्वारा उत्पन्न होते हैं? तो कप्पा कप के द्वारा, कप्पा कण के द्वारा उत्पन्न होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक कोशिका से दूसरी कोशिका में पानी के विसरण को कौन निर्धारित करता है? तो डी पी डी सी वाला ऑप्शन सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जिम्नोस्पर्म में फल नहीं बनते क्योंकि ये पाए जाते हैं बिना किसी अंडाशय के पाए जाते हैं, बिना किसी अंडाशय के। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खरगोश का दंत सूत्र क्या है? तो खरगोश का दंत सूत्र सी वाला होगा, सी आंसर सही होगा सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्तनी वृक्काणु में वृक्काणु के निम्नलिखित भागों में से कौन सा वृक्क मध्यांश में पाया जाता है? तो आंसर सही होगा इसमें से डी, हेनले का पास, ये क्या पाया जाता है? मध्यांश में पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेरियम स्पीसीज में पर्ण विन्यास किस प्रकार का होता है? तो चक्रीय पर्ण विन्यास पाया जाता है, चक्रीय। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विभिन्न वर्गों के मध्य उत्पादक और उपभोक्ता के संबंध को कहते हैं, क्या कहेंगे? तो बी और सी दोनों सही है, इसमें खाद्य श्रृंखला और खाद्य जाल कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तिलचट्टा में अंतः कंकाली संरचना टेंटोरियम पाई जाती है, शीर्ष में पाई जाती है, शीर्ष में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सुकेंद्रीय कोशिका में फिर खाली स्थान है कि अक्ष सूत्र की सूक्ष्म नलिकाओं की व्यवस्था को नौ प्लस दो प्रणाली कहते हैं, तो पश्चिमाभ और कसाभिका दोनों, यानी सी वाला ऑप्शन से होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मैथेनोजेनिक जीवाणु फिर खालिस्तान से संबंधित है, तो मैथेनोजेनिक जीवाणु आर्की बैक्टीरिया से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा अनिवार्य वसा अम्ल है? अनिवार्य वसा अम्ल लिनोलोइक अम्ल है, लिनोलोइक अम्ल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हार्डी वेनबर्ग साम्यता फिर खालिस्तान है प्रभावित होती है, तो दोनों के द्वारा प्रभावित होती है, दोनों के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पक्सीनिया के प्रजाति किससे जिससे पीत किट रोग होता है वह है पीत किट रोग, तो आंसर सही होगा इसमें से सी वाला स्ट्राइफार्मेसिस के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से युगलिना किस वर्ग का है? युगलिना तो फाइटोमेस्टिगोफोरा वर्ग का है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तिरछे व्यवस्थित अंडाशय दल लग्न अवस्था एवं स्तंभीय बीजांड न्यास किसमें पाया जाता है? तो आंसर सही होगा इसमें से सी सोलेनेशी में, सोलेनेशी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किसने जंतुओं के भौगोलिक विस्तार का अध्ययन का प्रारंभ किया था? तो आंसर सही होगा बी ए आर वैलेस ने किया था। नेक्स्ट है, हाइड्रा में जनदों का निर्माण उद्दीपित होता है, कार्बन डाइऑक्साइड की प्रचुरता के कारण उद्दीपित होता है। नेक्स्ट है, ग्राम धनात्मक बैक्टीरिया के लक्षण हैं। उपर्युक्त सभी यानी ए बी सी तीनों सही हैं, तो डी वाला सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा बाइस्पोरिक प्रकार का भ्रूणपोष है, भ्रूणकोश है? तो आंसर सही होगा इसमें से सी वाला बाइस्पोरिक प्रकार का भ्रूणकोश एलियम सीपा का होता है, एलियम सीपा यानी प्याज का होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गोलाकार प्रोटीन निम्नलिखित में से किसकी तरह कार्य नहीं करती है? तो संरचनात्मक अणु की तरह से कार्य नहीं करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कैरियोफाइलेसी कुल में बीजांड न्यास कैसा होता है? मुक्त स्तंभी होता है, मुक्त स्तंभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आंशिक रूप से पृथक जनसंख्या को कहते हैं, क्या कहते हैं? तो आंसर सही होगा इसमें से बी वाला डीम कहते हैं। हो सकता है कि इसमें निकेत ही सही हो, लेकिन डीम हमारे हिसाब से ज़्यादा सही है। आप लोग सोचकर बताएंगे कमेंट बॉक्स में, या फिर आयोग की का इंतजार करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वयस्क एस्केरिस में पाए जाने वाले वृषणों की संख्या होती है। वयस्क एस्केरिस में एक वृषण पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? देखिए मैंने कहा था कि नहीं पर जरूर ध्यान देंगे, तो सी वाला ऑप्शन सही होगा। अनिषेक फलन के द्वारा फल उत्पन्न करने के लिए केवल जिबरेलिन्स प्रभावी होते हैं, ये सही नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पीतक की मात्रा तथा उसके वितरण के आधार पर मेढक के अंडे होते हैं, सी वाला ऑप्शन सही होगा, सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फेरिटिमा के किस खंड के बाद सभी सेप्टा में सेप्टल नेफ्रेडिया मिलते हैं, यानी केचुए में? तो आंसर होगा पहला चौदह पंद्रह। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्रायोफाइटा के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? असत्य, तो सी वाला जो ऑप्शन है ये असत्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पक्सीनिया ग्रेमिनिस का फिर खालिस्तान है, गेहूं पर बनता है, यूरिडोस्पोर बनता है, यूरिडोस्पोर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा कोडान सामान्यतः वैलीन को कूटबद्ध करता है, परंतु प्रारंभिक कूट होने पर फार्मुलेटेड मेथियोनिन के लिए कूट संदेश देता है?
नेक्स्ट क्वेश्चन है, साइकान में किस प्रकार का कैनाल तंत्र मिलता है? फिलहाल इसमें साइकान आप लगा लीजिए, लेकिन आयोग की का इंतजार कीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भ्रूणकोश में तंत्र रूप उपकरण फिर खाली स्थान है में मिलता है, क्या मिलता है? सहायक कोशिका तंत्र रूप उपकरण के रूप में मिलता है। आंसर से होगा डी वाला। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा डबल स्टैंडर्ड आरएनए वायरस है? रोटा वायरस जो होता है डबल स्टैंडर्ड वायरस होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्राकृतिक चयन के द्वारा जातियों का उद्भव का सिद्धांत किसने दिया था? तो चार्ल्स डार्विन ने दिया था, चार्ल्स डार्विन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मच्छर तथा मलेरिया का संबंध अन्वेषित किया गया था। मच्छर और मलेरिया का रोनाल्ड रास ने।
लास्ट में आप लोगों को बता दें, जितने भी आंसर मैंने बताए हैं मैंने अपने हिसाब से बताए हैं, फिर आयोग की जब आएगी तो आप लोग सही आंसर देख लीजिएगा कौन सा सही आंसर है।